WhatsApp WhatsApp एक ऐसा सोशल मीडिया ऐप है जो लगभग सभी के फ़ोन में डाउनलोड रहता है। लोगों के बीच दूरियाँ कम करने में व्हाट्सएप बहुत मददगार साबित हुआ है। पहले जहाँ हर छोटी बात करने के लिए पैसे खर्च करके कॉल करना पड़ता था या फिर एसएमएस करना पड़ता था, लेकिन व्हाट्सएप की मदद से हम ना सिर्फ मैसेज भेज सकते हैं बल्कि इसके द्वारा हम फ़ोटो वीडियो भी भेज सकते हैं। इसके साथ ही व्हाट्सएप के इतने ज़्यादा फीचर डेवलप हुए हैं कि हम अपने व्हाट्सएप के दौरान घर पे बैठे ऑफिस के काम भी निपटा सकते हैं। व्हाट्सएप में बहुत सारे फीचर्स डेवलप हो चुके हैं, तो इसी के साथ एक और फीचर आया है जिसको हम पास की कहते हैं। ये पास की फीचर कैसे काम करता है, क्या है और ये क्यों लॉन्च किया गया है, इसके बारे में हम आगे जानते हैं। पास की नाम आपको ऐसा लग रहा होगा कि इसमें एक लॉक करने का फीचर है जिससे आप व्हाट्सएप पर लॉक कर पाएंगे, लेकिन आपको बता दें कि जो फीचर व्हाट्सएप में ऑलरेडी है, जिसके और भी लॉक करने के तरीके हैं, ये उससे बहुत डिफरेंट है। पास की फीचर्स एक ऐसा फीचर है जिसको एंड्रॉयड यूज़र्स ही इस्तेमाल कर सकते हैं। हालांकि पासवर्ड वाला फीचर व्हाट्सएप में पहले दिया गया है, लेकिन कई लोग इससे अभी भी कंफ्यूज हैं कि पास की जो फीचर है वो कैसा काम कर सकता है। दरअसल बहुत समय पहले बीटा इसकी टेस्टिंग कर रहा था, जिसमें ये फीचर जो है वो सफल रहा है और कंपनी ने ट्वीट करके ये बताया गया है कि व्हाट्सएप के लिए ये पास की रोल आउट कर दिया गया है, जिससे आपका व्हाट्सएप और भी सिक्योर रहेगा। इसका मतलब यह हुआ कि आप किसी और डिवाइस में व्हाट्सएप लॉगिन करते हैं तो आपको पास की डालना होगा। आपको इसकी ऑथेंटिकेशन के लिए पास की को जो आपने खुद लगाया है, सेट किया है, अगर वो कोई और इंसान भी देख ले तो वो आपका पासवर्ड नहीं चोरी कर सकता, क्योंकि ये आपने अपने खुद फिंगरप्रिंट या फिर फेस लॉक या फिर पिन से सेट किया होगा। कैसे करेगा ये फीचर काम? इस फीचर की हेल्प से यूज़र्स फिंगरप्रिंट, फेस और पिन के द्वारा व्हाट्सएप अकाउंट में लॉगिन कर सकते हैं। अब आपको वेरिफिकेशन कोड डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इससे आपका अकाउंट जो है वो सेफ़ और सिक्योर रहेगा। आपको बता दें कि इससे पहले इंस्टेंट मैसेजिंग ऐप में यूज़र्स के लिए बॉटम टैब इंटरफेस को रोल आउट करना शुरू कर दिया था। इस अपडेट के साथ यूज़र्स को कम्युनिटी चैट, अपडेट और कॉल का टैब नीचे की तरफ दिखाई देगा, जो कि पहले टॉप पर देखने को मिलता था। आपको बता दें कि इस फीचर को आईओएस यूज़र्स इस्तेमाल नहीं कर सकते। फ़िलहाल इसे एंड्रॉयड यूज़र्स के लिए ही इस्तेमाल करने के लिए इस फीचर को व्हाट्सएप में डेवलप किया गया है। उम्मीद है कि आने वाले दिनों में इस सुविधा को आईफोन यूज़र्स के लिए रिलीज़ कर दिया जाएगा।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Parkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।